भारत के इतिहास में पहली बार भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने 2002 में प्रवासी भारतीय दिवस की शुरुआत की थी। और उस समय से जब प्रवासी भारतीयों का भारतीयों का एक अहम भूमिका रही, 1998 में जब भारत ने पहली बार पोखरण में परमाणु ब्लास्ट किए थे और उस समय जो अनेक देशों ने भारत के विरुद्ध सैंक्शन किए थे, अगर विश्व स्तर पर रुख बदलने का कार्य किसी ने किया था भारत के प्रति, तो हमारे प्रवासी भारतीयों ने जगह जगह देश देश में किया था। और आज 21 साल बाद मेरे भाई और बहनों, जब 17वीं प्रवासी भारतीय दिवस हम मनाने जा रहे हैं, यह केवल एक तारीख तक सीमित नहीं है। It is not limited to an event, it is not limited to a date. लेकिन 2006 से जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कार्यभार संभाला है, इसी संबंध को एक वैश्विक और एक नई सोच और विचारधारा और एक नई रिश्ता और एक नई रूप देने के लिए संकलित रूप से उन्होंने कार्य किया है। और एक सेतु का स्थान हमारे प्रवासी भारतीयों को सशक्त करने के लिए उनकी अहमियत और उनकी कोशिश और और उनकी पूर्ण कोशिश रही। और इसके आधार पर जब हम आज देखें कि भारत का छाप हमारे प्रवासी भारतीयों ने कहां नहीं छोड़ा है, चाहे हम कोई मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन देखें, चाहे हम देश के नेतृत्व करने वाले लोगों को देखें, चाहे हम विशेषज्ञों को देखें, चाहे हम एक एक सेक्टर में डॉक्टर्स इंजीनियर्स को देखें, चाहे यूके के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक जी हों, चाहे हमारे माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्य नडेला हों, चाहे गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई हों, चाहे आयरलैंड के राष्ट्रपति लियो वार्डकार जी हों, यह अतिशयोक्ति नहीं होगी अगर हम कहें कि भारत और भारतीय को उभारने का काम प्रवासी भारतीयों ने किया है और अकेले नहीं, अपने साथ पूरे विश्व को उठाने का कार्य भी हमारे प्रवासी भारतीयों ने किया। और इसलिए मैं मानता हूं कि भारत की जनसंख्या केवल 135 करोड़ तक सीमित नहीं है। भारत की जनसंख्या 138 करोड़ है, जिसमें 3 करोड़ हमारे प्रवासी भारतीयों की जनसंख्या है।
आपकी भारत, आपकी भागीदारी भारत को विकसित बनाने के लिए अनिवार्य है। आपकी भागीदारी और आपकी साझेदारी भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए अनिवार्य है। और इसी दृश्य के पीछे एक शिल्पकार अगर रहा है इस देश में तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, जिन्होंने अपनी सोच और विचारधारा के साथ और विदेश नीति जयशंकर जी के साथ, सारे देशों के साथ कूटनीतिक संबंधों के साथ बनाकर हमारे प्रवासी भारतीयों को एक नया सम्मान का स्थान बनाने, बनाने का संकल्प लिया है।